हे अगस तेमनी, शुलो चनाको तियो अध्भूत दिप्प्य कथा तिमिले जो सुनी सक्यों अब आजा तिमिलाई मा कंचन मालीनी नाम की योठा श्रेष्ट अफ्षराक वत्यन्त राम्र कथा सुनाऊंजू सावधान भायर सुनाऊं यो चेलीको क्वात्म कल्पको अठाईशं चौधन्डी बंदा दुई चौधन्डी पोहिलेको त्रिता योगमा गंधर्व नगरमा जनिमेकी अत्यन्त राम्री कंचन मालीनी नाम की अफ्षरा सुरिया चंद्र प्रिथिवी तिने मकर राशिमा रहकाले कुम्ब योग परेको माग महिनामा मागे ओशिका दिन प्रयागमा गंगा यमुना सरसुती मिलेको चंगम इस्थलमा त्रिविनीमा संचल मकर स्नान गरेर एत्तिकै चिसाई लुगाले आकासमा डढेर कैलासमा गहीर है कि थी अतेन्त तेज शुनी सुन जस्तो भर्ना डिस्कको नितंब लामचा लामचा आखा पुरुना चंध्रमा जस्तो चहकिलो अनुहार लामा लामा केश ठड़ियेका गोला गोला इस्तन हरुले चो भी एकी सुनको मसीनो धागो जस्ते जारले बुनेको चिनिया सारीर चोवबंदी चोलो तम्म लेर मिलाएर आंगमा लायकी नहुदा आचल कमरमा कसे किली चातिमा चोवबंदी चोलो अती रामरी उसलाई अकासमा उडेर गहीर एको देखेर तल हिमालाईको कंदारामा रहने पहाड जस्ते अकला कुरूप कुने बुडा राचेसले उनलाई देखेर उसले बन्यों है कमलकाव फूल को कोपिला जस्ता आखा भएकी कली आणि तिमी को हो तिमी कहां बात आई रहेकी छोओ तिमरा लुगा किना चिस्टेविचन तिमीरो चुलठो किना भिजेको छोँ है सुन्धरी कहां बात आई के हो तिमीमा यो उन्ने सक्ती कसरी भयो अनि हे कल्याने कूर पुन्नेले तिमीरो यो एती त्यजीलो शरीर वहेको हो यो यो यस्तो अत्यनते रामरो आखा वाली तिम्रो चीशो रुगा बाट मेरो टावको मा धरीको पाने को थोपाले हे भद्रे साथै कूर रहने मेरो मन एकागर एका एक सांत अवयो यो जलको चिटाको एस्तो महिमा की हो यो किरा मलाई बेले विश्तार लगायर बरणान बरा किनकी मलाई तिमी अत्यनते शीत वती लागी रहीगी छो एस कारण तिमीरो अकृतिक गूण हीन उना सकताई न तेस राक्चेस को एस्तो कुरा सुने पची आपनो उडान रोकेर त्यों अफसरा कंचन मालीले बनना थानी हे राच्यस चुना मा आपनो इच्छा अनुसार रूप धारन गरना सकने कंचन मालीनी नाम गरेको अफसरा हूँं आईले मा प्रयाग भाताही रहीग महीले प्रयाक मां गंगा यमुना सरसोतिको संगम मां नुहाय की छू तेसेले मेरो केशर बसर विजे को छा हे राक्षेश मौ एती हेरा परवत्मा अती उत्तम कैलास परवत्मा गही रहेगो छू महा शूर अशूर अर्था दीव दानप को भक्ति पुर्वक गरिने पुजा गरिने पारवत्मा पति माधे प्रहनोंच हे राक्षेश प्रयाक को त्रिवेणी को जल को प्रभाबले तेरो दुष्टता अठेको जुन गंगा इमुना सरसोतिको संगम इस्तल प्रयाक को त्रिवेणी मा तेरे वर्ष मकर इस्नान गरेको पुण्डिको प्रभाबले मौ ये दिखेर सुमेधा नाम को कंधरवक की अती सुन्दरी छोरी भाई की चू अब मा त्यो सबय कुराती मिलाई बेली विस्थार लगायर बंद कहन चू तिमी मन लगायर सुन्दा एस पद्म कल्पको छब्विशयों चोगडी को तरेता युगमे मा अजन आप देश अर्थात अचेल को भारत बर्समा रायको कलिंग देश को कलिंग धीपती राजा की परिजस्ती सुन्दरी रखोटी योबनी बाट जन्मीक उन्दाले रूप्र सुन्दत ताले सोबिये को चू गणी आपना सुन्दरताको मादले गमंडी परम सुन्दरी याम की बेहा ठी तीश कलिंगी नगारमां तेत की खेरमा अरू समस्ट सुन्दरी हर को चीरोमनी पनी अत्रानी ठी तेश जन्मामा मामेले आपनो ठुरुनाईमा आपनो इच्च्छ अनुषार शार्बोग नसम् पतिली तिव सारा नगरलाई मुग्दा पारे की थी। मामा लठ्थिये का धनाड्य धनाड्य इव घरुबाट बिचित्र बिचित्र का मनग्य रत्न हरू नाना प्रकार का गहना हरू प्रसस्त धान अनी रंग भीर्यं का लुगा हरू तथा कपूर अलग मिश्रित चंधन तिसको जान अन्त जान दाई न थे। किनकी कामले पिरिद भाय का युवार आज पुत्र हरू र सेट साहू का मठ्था छोरा हरू मेरा चरण को सेवाल संदै गरती। मैले आपना नखाराले ती सबय को सर्बस्चो धुते। कती काम पिरिद युवक्र आपसमा आना हान गरे ति खेर त्यो अती राम्रो पुरान नगर को मेरो अत्ते चिस्ते चाल थिय। परन्तु जब मेरो दन्धनावुदो मेरो डलकिय। युवक्र को वहरी पहिलावुदे गय। तब मेरो मन विरक्तिन दै सोच गरना लागे। आरे शि伟व मेले जबानी मात्त पात्रमettes दान दन्धिय। आपस्टिय्ट अन्णीत। नता मैले कुनी बर्त नेम पुर्वा गरे, नता मैले धार्म अर्थ काम मोक्षे दिने वगदान को आरधाना गरे, नता मैले दुर्गाती नास गरने दुर्गा देवी को पुजा गरे, यो जाबो तुक्ष दुई दिने चक्टक मटके नाटके शुग भोग को अबभोग गर गर्दया नात सारा पाप अरने विष्णु को इसमरन ने गरी। या उनको नाम जपी ना ब्राह्मन हरुलाई असल असल भोजन र प्रसस्त दक्षगाले त्रिप्त संतुष्ट ने पारे। नात कुरुने प्राणी को कल्यान हुने कारी ने गरें। ते दिखेर योवन को धनकीर माती को उमेरमा अरमको कत्ती पनी मनमा बसमा नराखी। ती मध्ये युटा पनी पुन्य कर्म गरीना गर्दय गरीना हे भद्र राख्चेश। मैले ते सरी धेरेई पाप गरेर अंतमा गलाका चाला चावरीना थाले पची पाप कर्मको मेरू मन बत बती पोल्न थाए। तबम असिद्धाई पीरिये अतेंताई चिन्ता क्रस्ट भएर कुने विद्ध्वान ब्रामन को सरण मा गई। ब्रामन देबता गुरुकुल्मा बशेर अस्रमा नेम पालान गरेर धन जट्टा सारा शूर सैत पड़नु परने रिक बेद, एजुर बेद, साम बेद, अथरव बेद, इचारई बेद का अनी छव बेद सास्त्रा अर्थाद पड़धा अनु शासन शिखावनेर चिच्या सास्त्रा का बेद का उच्चरन घरन शिखावने, कल्प बास बेद का सब्द सिद्धा घरन शिखावने, ब्यकरन सास्त्रा ग्राहर को घटी विदी शिखावने, चोती सास्त्रा बेद को सब्दार्थ को अर्था गावने, निरू सक्ति सास्त्रा बेद का लव शिखावने, चंद शिकावनी और छो दर्शन शास्त अर्थाद ठीक बेठीक लिने गरना शिकावनी निया दर्शन आत्मा बारे बोद गरावनी वेदान्त धर्शन प्राक्रितिक पुरुष बारे विवचाना गरनी संक्या दर्शन कारे लाए देखीर कारण पत्त लगावन सिकावनी वेशो बी दर्शक बेध बीध कर्मना धर्म हो भने र सिद्ध गरनी पुर्वव मिमास दर्शन ब्रह्मान इश्वर हो भने प्रतिपाधन घरनी उत्तर मिमा समा दर्शन इचा दर्शन र चित्त बृति लाई रोके र चित्त लाई युटई वस्तुमा अड़े रहा राखना शिकावनी योग दर्शन का आठ अंगा पनी यानी इंद्रिया का मची मन नदोडावन भनी इम पवित्रा पुर्बक धैनी सदा चार्मा रहनून जीन्टिया कं परमास्हन आदिमया भसना शिक्नननना आशन शाशरा स्वाश परशाष करिया गरना शिक्न नई प्रणायमा इंद्रयादी मात्रय मन को एकागरता उनुनाई ध्यान सुने को स्वास प्रस्वास करिया गरना शिकनुनाई प्रणायाम इंद्रया का बेगलाई रुकना रप्रत्याहार सुर्य को तेजवान मात्रय मन को एकागरता उनुनाई ध्यान सुने को पूरू यथार्द भुजनु नई, भारण प्रणाम लए प्रह्मान्डम पुर्याई, उई राखी राखी, भाय को अभी चल इस्तिती नई, समाधी इधा का ग्याता अर्थात, जपने तथा गाउं बस्ती का बिध्या लए, महा बिध्या लए, विश्व बिध्या पुर्या हर्मा पढाएने विभारिक चौदा विध्या, राख चौश्ठी कलाव, विध्या मा परांगत अनि लगो सिद्धान्त कोवमतिको सारे यूपगी, गुर्याब अर्था नामको सरलंग, अर्था लेखियर संस्किर्थ पण्न प्रहरंब गरेका, छात्र हरूर त्य पढावने गुर्यारू का स्रद्धा पात्र भहेका, इस्तई अस्त सिद्धी का ग्यांत अर्थाद हाती लाई भुषुनो बनावने, अनिमा सिद्धी भुषुनो लाई हाती बनावने, महिमा सिद्धी मुषो लाई हाती जस्ते गर्हों बनावने, गरिमा सिद्धी हाती बनी ़िस खावनस क्सोल वने परककाम्य कि छिए म सासक ब colony ऐसित स्थृ र कसई लाई पनि बसमय अगरावनस. भससिद्धि कर साधना द्वारा। . साधे का सिद्धि औने मंत्रले भुकेर पाने आखा मा छापी दियरा १रक्णकार धायने समुन्द्र भित्र कैली समुन्द्र भित्र रहेका। मा पद्म हुद्म सких मकर कश्यव devo कुद कुंद नीलוך हर वा नामका। नव बिदी अर्थात संपतिका भन्नार देखाई दिने एसता अती संत स्वभाव का अतिनती संत प्रिय एवं चित्त को स्थीर साम इंद्रा हरुकू निरोद दम सत्यता तप सुद्धाता सोज छेमायापन सांती मोहरी एता आजर्ज्वा बोधाता ज्यान विशेश बुद्धी विज्यान इस्वर मा अटल विश्वास मा अस्तित्तो क्रिपा पावान तथा सद्धता परपण दख्षणान इस गूण भाईका तथा अती संतोसी अर्वकू उननती देखेर रमाऊने कसलाई पणी उसको कल्यान हुने कुरा मा तरक कहेर मगना आपसमा सामने रहने मानिसली अकास divр उनना चीक्री पानीमा दूबना चीक्री वहिंको गुन्न शिक्यों तर मानिस मानिसमा परंपरागत कस्तो सद्वेभार हुनु पर्दत्चा वन्ने कुरा शिक्न सके नौनी पिरी रहने किन्तु भुमी बाट जंगल बाट पईदा गरी रहेक हुनाले भुमी पुत्र भुमाशूर कहीने जसलाई वसमाशूर पनी बन्दचन इ फुक्रियाय रा उसको संतुलन भिगारी परिणाम मां विद्धंश रुपई प्रलाई पराउंद चा जसको चहल पनली केई दिनको छनी सुक दिलाई पनी समस्त जगत को सांती हीत्र आनंद अर्द चा इस्तो दनाभी भुवतिक विध्याल एलाई पटक्कै मन ता चा व्यदान्ग अर्थाज सिच्छा कलप व्यकरन च्रुक्त जटिस संद अनी सट दर्शन अर्थाज नियाया व्यदान्त सांखिया पूर्विमाम्स उतरमिमाम्स अनी चार बेद अर्थाद रिक बेद एजर बेद साम बेद अथर बेद एबं यूगर यूग का आठ अंग अर्थाद यम नीम आसन प्रणायां प्रत्या हार ध्यान धारन समाधिकाल सिच्य तथा राम्मण वर्गले सिद्धा पारे का बेद का मंत्र का प्राबले मात्रई शुर्मिर्यावन शक्ने अरुकुने शक्तिली पने नजितिने अजय दान भरू जल्वा थल्ली शुरिय बार्थे संहार गरेर अफु भित्र भारन गरेको बड़मा अग्नी नाम को विजुली लाई प्रयोग याई कतिपत काम्मा जोताई पैस्या कमावने तथा विश्वास कारी भाठोमा लमकन दान भी शक्ति कर हरुलाईर तिनका उत्पती शक्तिलाई निरंतर धुर्वतारा को द्रिष्टी परी रहने हुना ली आर्य बर्त बिंदिया चल को भीजमा भूमी रा तेश पुन्य भूमी को पुरेई आकास्मा धिमकने नदीने तथा आपना पूर्खाले आपना उत्तराधिकारी संतान ब्राम्मन हरुलाई मात्र ती मंत्र सिद्धा गरने सक्ति था ती छोडेर गय का बेद का मंत्र हरुलाई शिद्ध पार्ना आपना शिष्य हर लाई उक्साई रहाने तीनको बुद्धी तिर्खालाई गायत्री जबको महिमा वताई रहाने फेरी पिर्थिवी जल तीज बायु आकार को सामविक सक्ति समवने ब्रह्मा हो भन्ना बन्ने जानी राखना साथे पंचायान को पांचायन को ये दुई चार दिन उसलाई परिक्रमा गरी सुर्जे दक्षणायन होदा सम्मा एक साई आठ एक साई आठ मिनेट नहीं दिनमान घर्दाश्या वन्ने ती बौत का लागी एक साई आठ ताना को रुद्राक्षे वाकुने मालामा गायत्री जब घर न सकने लगावने अनी म पहले भनेका ये कुरा मा नमाने र शुर्य अस्ताउंदा जागनी अन्दकार जाई जागे का दाना भी बिला सिताको जमक दमक मा लठ्थ्याई बेद पढ़न एवम उसका मंत्र सिद्ध पार्न जाडेवर उसको लरको लायो मनी कल्पान तर सम्माई ती दान भरुको दास अनि सारा आरे बर्तका जनतालाई परा धिन पारे उसको अप्रतक्चे दास मनाई ती दाना भरु दारले निरन तर थर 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 काप दय उनका बसमा रहून परला बनी बारा मार सम्झाई रहने एदी तीमेहरुले आपनो ब्रामड हरुको त्रिकाल दर्शी जकते खमपाउन अनि सकती लाई थामे राकना सके वने कुनेई पनी अरू सकतीले तीमेहरलाई खेई नापना सकते ना रा नता सुषक खरुले ने सोशन नाई गर न सकता जन नता सोशन गरे आब शिक्टा ने परचा बाहरी परलाई शकती को डर ना भाईपची शाचा घरूपनी ढुक अपनो धर्म चार्ड़ाचन तब देश भाणी छा। जबसमा ब्रामन वर्गले आपनो धर्म थामी राख्त चन तबसमा देश सुख सान्थी बने रहंच बने आपनो छिश्य हरुलाई सम्जाई बुजाई रहने ती राजनेतिका खग्गु धर्मा शास्तर का खपीश अनि तत्तो मंत्र जपन तुना तोड़काका जादू चट्टग जार फूग धामी जाकरी उकती मुलो गर्णमा निपून अर्थाद गणई जीको मंत्र वीदी पूर्वक जपी सिद्ध पारी सिद्धी प्राप्त गरेका सदा कल्यान कारी सकल भारती अध्यात्म विद्यामा धुरंधर किन्तु प्रारम भमा सुखकारी भाय पनी परिमानमा जगत विदंग्षकारी विकासित भौतिग विज्ञान का कट्तर विरोधी तथा सदरी जल बॉल नभई सांती चाहिने एक दे उपधैय नाम गरेका ती नई स्थिक ब्रामन एसे राज्ये का राजा अर्थात मेरे बाबु का राज गुरे थी सब्सक्राइब बॉल नभई सब्सक्राइब देखाया अनुमती देखाया असनमा दुबई घुडा मारे वसी हाज जोडेर गवरी आशुडब्त गाउदे आपना सारा पाप कर्म को व्रितांता बताया आपनू पस्चताब रुबी तड़ पन सुनाया ए ब्रामन देवता बे मेरा सोदेर हे दीज स्रेश्ट त्यों पाप बात मकसरी सब गतिमा प्राप्त होला आपनो कुकर मली पिरियेको तड़पी रहेको उदास मन भयकी विचरी वहीरी पाप रुपी भासामा गवम्माई भासे की मलाई मेरो जटामा समातेर इस पास बात अबाईर निकाली दिनो ए ब्राहमन स्रेश्ट बाया का स्रेश्टीले मेरो उपर करुणा जल वर्षाउनों शिके नेकी सच्चन माता सबय जाना क्रिपालों ने हुँचा किन्तु सादो हरुमा असच्चन पनी क्रिपालों हुँचान मेरो इस्टो बिनम्र प्रथान सुने रती दयालू ग्रामले, मेरा उपर क्रिपागर्न भयोर, सबै धर्मले भरियेगो तथा मलाई अती प्रसन पार्ने बस्तू, इस्टो कुड़ो बन्नुवाई, ने सुन्दरी, तिमी सबै निचिद्ध ग्रणेत आचरणमा अरुलाईरम, वली भाती जान दाच्यो, महिले भनेको कुरू जट्टल जट्टै गर, अब तुरूंते तिमी प्रजाती ब्रामण को छेत्र प्रयागमा जाओ, तेहां कहेर, तेही रहेर, संदे गंगा एमुना सरसोती नदिको, संगम त्रिबेनिमा नौहेर, महमुने गर, विशेश गरे शुर्जे रही का विला, त्रिकाल इस्नान गरने गर, तेशा इस्नान को पुन्य फल्ले तिमरू सबई पाप नास होच, जशले तिमरू पाप नास होच, इस तो आरको उपाए, मह देखती न, तेर्थमा गरने गरेका इस्नान ले रिशी हरूले ठुलो प्रहचित बताये क हे सुमखी, नित्य प्रयाक प्रयाक इस्नान ले पाप खरियेर, सुद्ध पवित्र भाहई किती में, वरे पची पक्काईने शोर्ग जाने छो, प्रयाक राज को संगमपो इस्नान मात्रेले पनी, मनस्यला शोर्ग प्राप्तर में छे, इसमा कुने इस समसाय साई न, हे सु छेण माने बिलावुद अर्थात ना सुन्च, हे सुन्धरी, येस बारेमा युटा, अचम्मक उप्वेक्यान सुना, उयले कुने इस समाय मा, गोतम मुनीकी पत्नी लाई देखेर, काम रूप सत्रुको, बसमा परेको, गुप्त काम युप्त इन्रले, गोतम का इस रूप दारेर उनलाई शुटक का भोग करे, तव रिशी पत्नी गमन गरने इन्रलाई, उसके सामने तेश उग्र पापले उतिने खेर फल दिलाई, तव तेश इस स्तरिका पतिको, सराप को सक्तिले इन्रको शरीर, अजार योनिले चीहत भाय को कुरू निंदित लाजा मर्नो को तव मुन्टो निूराएर दिवराज इन्र त्याँ बाट निसकी, अनि चारे तिर निरंक्रीत निंदित उनले अफुले गरेको त्यू घ्रनेत खरमलाई निंदा गरना धालीर, मेरू परभत को टाकुरू मा रहेको, सय योजन अर्थात चार सय कुष भराकिलो, पानी पान ठंभ भरी एको, रातात चुच्चा हुने, ठेता न ठेता बडे बडे राज धंस हरूले, चोब एको, करें कुरूमको लामले तोरन इको, रंगी बिरंगी का कमल हरू भुल हरू पक्री एको, विशाल ताल को हिमा लै। हीम जंगलमा उव्यको कमलको कोपिलामा लुकेर वसे। तेसे कमलमा वसेर आफुलाई तता अपने सरीरमा रहेको महान सब्तरु कामा देबलाई निन्दा गर्ना थाली। जुन कमली मुंट्याई दा ठुलू जल पनी लोकमा निन्नित भायर आखिरिमा नरकमा जाकिन छल। काम चेस्टाली उत्पन्न भायको त्यो पाबसान जुच जुच आफुकृति इस धर्म तथा धैरेलाई सत्या नास पारी दिन्दी छ। अनि आपत्य हरीको निच्चित इस्तान भायको त्यो धुरा चारी काम देवलाई दिख्खारिश। आपने देहमा रहेको कईले बसमा नरानी कईले संतुष्ट नहुनी कईले नागाउनी अत्यी संतोसी प्राणी हरीको निकट शत्रू काम देवलाई पनी दिख्खार्श। हे संदरी इस्ता प्रखारले कमल रुपी सदन पनी भारमा लुकेरा बसेका इंदरले सोची रहेका वेलामा उता शुर्गामा इंदर ना भायरा शुर्गा को सुभाने रामे नहीं रहने तेश पची गंदर्व साइद लोकपाल साइद किन्नर साइद देवताहरू साची इंद्रियानी का साफमा आयर सबैले देव गुरू ब्रेश्पतिलाई स्वधिये भागभान आमेहरू देवराज इंद्र का भारेमा पटक कै कै जान देनो वहां का रहनू भायकोचा कहा जानू भायकोच अब आमेहरू आपना राजलाई राजलाई काहा खोजाँ जसरी वहरमा सुपुत्र न भायर दान धान्यार गुणे गुणले भरी एको पनी कूल को सोबा मुदैन एसे गरी देवताका साथमा इंद्र न भायकान स्वर्ग सोबीच्छाई हे गुरू, जे गर्दा स्वर्ग लोग को सोबा बढ़ दाचा चाड़ाई न एसते उपाय गरी बख्षन होच हे गुरू, स्वर्गालाई सोबाले युक्त स्वामी भायको पारी बख्षन होच एस काम मा धिलो गर्णों योग्य छाईना भनने तिनेहर को खुराशुनेर गुरू ब्रियास्पतिले उनेहरलाई भननों भयो आपुले गरेका अपरात को लाजले लच्चित भायर इंद्र जाहा बसे काचन त्योकुरा मा जान्द छु बेविचारले सहास्मा गरेका काम को फाल अहिले इंद्र भवी रायका चन्द जो जनले नितिको त्या गर्द चन्द ति जनले बड़े बड़े दुखा को भोगन पारते चा असरी छकि राज्ययको वहले उन्मत्त भवही एको पूरुष गर्ने न गर्ने काम को विचारई गरदेंन अपलायने नास गर्ने वाला अनेक प्रतक्चिवा अप्याक्चि निंदित काम गर्द मार्द छु जुन अपराद गर नाले यहां पनी उनी जन्म निस्पल गुंचा यही शुरगण हो अब हमी तेहां जाओं जहां ती इंद्र लुकेर बचे खाशा गुरु विर्यस्पति ले इस्तो भनेपची विर्यस्पति लाई नै अगी लगायर गई का सबय दिवताहरली तेश आश्रम भाट निकलेर उक्त तलाहुमा पोगेपची तेश फरक सरोबर मा सुन जस्ता सुन्दर कमल को बन देखी अनि डिल मा उभियर जस्तो प्रसान गरद इन्रलाइब विश्राम परच मिलीर घडि रॉप्ष आश्ये तत थे तरिकाले था आवा गुरुहरुको विल्यौ Nepom of Chalpa निकलेर निकले दिखेर उंको मुग sociow typ jim विरूब थियो लाज का लाज ले मरे का उनिका आखा निवरी का थे औने इंद्र ले ती अभुभंदा चेठ्था गुरु को दुबई पाव पक्रेर हे गुरु बलाए रक्षय गर्ना होस। इस पाप को ना सुने अर्था इस पाप बाट पार पावने उपाये बतायों बता हे दे विन्द्र इस पाप को ना सुने उपाये मा बताऊं चु शुन एदी प्रायाग मा गयर गंगा एमना सरसोतिको चंग मिश्तल त्रिवेनी धाम मा ज्वाम ज्वाम एक सै आट डूबल की मारे मारे गरेर मागे अंशिको दिन नुहायो बने मात्र बनी एस छेड मा तु आपना आपना गुरू राय का देवताहरू साथी इंद्र अकास मारगले मागे अंशिका दिन प्रायाग मा गंगा एमना सरसोतिको चंग मिश्तल त्रिवेनी मा एक सै आट डूबल की लगायरा नुहाये तब तुरुंत है उनी आपना पाप आठा मुकत भई यानी छुटे अनि अत्यन्ते प्रसन्न भयका देव गुणले युकत नुह लाई बर दिन भयो हे निश्पाप इंद्र व्रयागमा कुम्ब इस्नान मात्र गरनाले तिम्रों पाप नास भयो हे इंद्र अब सोब पाप नासे को तिम्रों यी अजार योनिका भदला मेरों क्रिपाले तिम्रह हजार दिब्ब्य दिश्टी होन भने रा बर दिन भयो ते तिने खेर ब्रह्मा का भरले शची पती इंद्र पने जसरी मान सरबर्म हजारों पामले शुबित भई को छा ते सेगरे अरूले नदेक्कीने दिब्ब्य हजार आँखाले सुबि आपनो उग्र पाप नास गरना चाहने हे सुन्दरी अब तिमी तुरूंत आपनो समस्त पाप को बिनास गरना का लागी। तथा अचल स्वर्गवा कैलास भास प्राप्तिका लागी। यो देवता हरुली पनी सेवा गरिराई को प्रयार को। ते मेनी को संगम्ना जाऊ। पर आज पोश सुक्ला एका दसियो। आज पांस दिन सम्मों पोश सुक्ला प्रणेमा आऊुछ। तेस दिन देखिने प्राप्त क्रिया सकी, प्रात क्रिया सकी, हाथ गोड़ा का नं काटी, त्रिमडी मा नुआई द्वाई, शुद्ध पवित्र भई। अबिश्य बस्तु मात्र दिनों एक छाग खाई, तिहां का तिर्था पुरहितलाई शोदी। उनले वनेवा अराय बमजिम गरी नहीं पुर्भक तरवे निमा। त्रिकाल इस्नान गरी सोव भाग्य दिने, सोव भाग्य बढ़ाऊने, पाप सखाप गराऊने, स्वर्गमा बास दिलाऊने। शुस्तानी देवी को बरत बसी, माग सुगल पुणे मा को दिन देवी को उध्यापन पुजार। शक्ने गरी उसे भीजमाने मकर राची शुर्जी। सरी को दिन परे आगे संग्रांती को दिन देखी। भाल्गुन संग्रांती नलागे सम्म दिन हरुमा। त्रिवणी मा आग इस्नान अर्थाद मकर इस्नान सर्दावव भक्ती पुरवग। ओम नमो भगवते बासुदी बायो मंत्र जबते गरने करा। ता सुस्तानी देवीको किरिपाली प्रयाको त्रिविणीमा माग भरी मकरिष्णान गरीको कुण्डेली तिमरा सारा पाप ना सुनेशन्द। निस्पाब भयकिती मिले अंत्यमा सदाका लागी कैलास बास वासुर का बास पाहुनेचु। अने एस्तो त्यू इंद्रको व्रितान्त सईदको मंगल कारी बचन ती प्राम्मण को मोखबार्ट सुनेर मैले उतिने घेर हतारी दे उनका घोडामा ढोगेर आपना सबै बंदु हरूलाई तास दासी हरूलाई अनी अईश्युरे सक्ती साली आपनो घर लाई तेहीं मात् सालक बहुतिक भोका विवसलाई प्रतक्चे विश्को गास जस्ते ठानी चटक कत्यागेर अनी आपनो शरीलाई पनी जान भंकूर अर्थाद छेन भंकूर अर्थाद केई दीन पचिने अवस्य ना सुने ठान्दी ठान्दी मों ती ब्रामन को घर बाट फुत निश्की अन नरक रुपी समुद्रमा जाक्कीने भहिंकर अन्त करण को आगले हिर्दयीमा वत बती पोली रयक महिली हे राचेश तब त्यहां बाट सारा सर प्रयागमा गईर राममल्ले बताय जस्ते गरी स्री स्वस्तानी देवी को बर्त पुजार माग भरी निश्काम त्रिकाल अर्थाद विहान मध्यान साध नेम पुर्व गंगा इस्नान गरे यमुना सरस्वतिको संगम इस्तल त्रिमेणी में जालमा सर्दा साथ पतकई पिच्ची ओम नमो भगवत्ति वासु दिवाय इस् डूबल के मारेर मक्करइश्नान मंगरे अब हें बुड़ा राक्छेस त्रिमेणी में गरेको मक्करत इस्नान को मईमें आस्तल तिन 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 तिहां लगा अलग मक्कर इस्नान negócioत्यं मेरों समस्त पापनास भय माकी 37 दिन को मंख इस्नान ले मलाय पुंडे मा रमावंदे बसे कचू एसे प्रयाक को मकर इसनान को प्रभावले नहीं मलाई एस तो यो पुर्वा जन्म को जत्ती इस्मरण ज्यान हुन्च इच्छान शार को रूब बदलना सक्ने सक्ती त्यों खेचरी पनी आकासमा उर्दे उन्नी र उन्नी गती राजगुरुन भाऑको बीद विध्याको ज्ञनệc अधियो कहईलास को वासप्राप्त भाऑको तिसे ली प्रयाको मकर स्नान को महिमा समझे प्रतेग मागम प्रयागम रिखनान गरना माप्रयाग जाने कचिंदैकरिक शूँ Umam पूजेशं पगेर पारवतिका साथे स्वामी शुस्तानि देवी को पुजा गर्षु हे राक्चेस। मैले मातरे वहिना जसले पने मैले श्ते घरी त्रिम्न के तटमा भसेर सुस्तानि देवी को बरत पुजा मकरश्नान गरदा शा ती सबैली बनी शर्ग लोगर कैलास को बास पामुशा ये ती आपनो पुर्वा चरित्रको ब्रितांत बखाने र फेरी कंचनाम निले हे राचेश आस्चरे चकित भाहेका तीमीले मलाई जो शुद्यू त्यो मैले तीमरा प्रसन्नाता को लागे आपना बटे का सबै घटाना सुनाई अब तीमी पनी मेरे प्रसन्नाता का लागे आपनो पुर्वा चरित्र बताओ पुन कार मले तीमी एती बिरूप राचेश र अतिन्त डर लागता भायर जन्मेका छो दारी जुना बडायकार बडा बडा दारा भायका मानचे को मास्यु खाने भायर कीन यो पहाड को गोखामर हान्चो मनेर स्वोदिन तब तो राक्षेस भन्ना थालेव सजन जन प्रिये बस्तु दिन्छन र गुईय कुरो लिंचन प्रेम पुर्भाग बोल्दसंड सोद्धसंद हे भद्रे कल्याने परायको कल्यानको घरने वाली ती सबय कुरा तिमीमा रहे काशन हे बामलुचन हे हे सुन्दरी तिमीले मलाय निस्चयने किरिपा गर्यो यो कुरोमा बंदस हे भद्रे यो मेरो कर्म कुर्म को निभारन तिमी बाटने चाणाई हे चाणाई हे यो सब तिमीलाय म सुनाउंगा च्यो सज्जनलाई दुख निवेदन गरे पची तब सबय सुखी हुन्चन हे हे पातलो कम्मर वाली सुन्दरी अब मेरो बिर्टान तसुनु पहिलेको जन्मामा म कासिमा बेद को धेरै रिच्चा हरू जपने पेद बिद्यामा पारंगत स्रिष्ट ब्राम्मन थी ठुलो निर्वल कूलमा मेरो जन्मा भाहे गत्यो वहे सुन्दरी ते दिखेर मेले दुरा चारी राजा हरूले सुद्र हरूले अनि वैस हरूले गरेका डर लागदा निन्दित दान का बस्तु हरूले पनी कासिमा बसेर दान ले प्राय गरेर धेरै पल्त धेरैने निसेद गरेका घ्रणीत दान पनी ले अनि चंदाल हरूले गरेका कृत्य सेद दान पनी महिले ले तेहां सम्मकी किसान अरले बजार मा किन्दा परने तर पसलेले एक सहे मा किने का बस्तु लाई करोड़ों को भारी बुकायर तिन्द सहे मा किसान लाई बेचने अनि किसान ले उपजाय को खाद्यान वा खाद्य बस्तु किन्दा चाई सुकती घडती दुलाई कोठी कुशीद नगर प्रवेश कर कटाई एक स्वय को उसको मालाई साथिमा किनलाई समस्त किसानलाई किंग याई उत्तम खेती मध्यम व्यपार अधम चाकरी बननी बिरेश्पति को नितिलाई परलक को पलटाई उत्तम चाकरी मध्यम व्यपार अधम खेती बनाऊनी सुक्रा चारी को नितिलाई अंगाले रा किसान हरलाई हलमटन बनाऊनी अनी सादू सचन हरलाई सताऊनी तत कालीन उल्ला डबाज उल्लाय हरुको पाटी बादी सरकार को पाटी शाच करले धाग देखाऊना वरीर एको त्यो किसान को सोची एको पापई पाप ले मुची एको द्रब्बे दान पनी लिए पची परिनार दान लिए पनी फुरकी न छोडी न तथा अरू अरू पनी लोभीले त्यां कत्ती को कत्ती अनेक पाप गरे जहां मैले जो न गरेको पाप कर्मा चा त्यो चाई न हला हे सुन्दारी मैले तेस पुन्डे छेत्रमा गरेका अरू पाप कर्मा पनी छाने एती अभी युक्त वरनाशी अर्थाद बरुनार आसी नदी को भीच मार छेत्रमा गरी रहको एक रक्ती पनी जो पाप छो त्यो पाप मेरे परवत सामने ठुलो हुन्चे मैले उस जन्मा मा कती पनी धर्मको संचाई गरी न हे सुन्दारी तब ये सरी या धेरे समय बिती सके पची मा उही नहीं मरे अभी युक्त वरनाशी को प्रभावले मा नरक मा गही न अभी मुक्त चित्रमा मरोको कोई पनी पापी नरक मा जाधे नन किन्तु अभी मुक्त चित्रमा गरीको कुने पनी पनी पाप बज्र समाने दृड-रही नानाशीनी हुन्छा टैसे बज्रले पापको प्रभावले हिमालाई को परवत मा बहया नक अति ao दुष्ट पापी राख्चेस भायर मेरू जन्म भाय को यो भन्दा पोईले दुई पल्ट गिद्द तीन पल्ट भाग दुई पल्ट सर्प एक पल्ट लाटक शेर भायरे जन्म एको थी तेश पची नवो पल्ट सुंगुर पनी भाय है आमिनी ए सुन्दरी यो मेरू राख् कारी ने यो दुखा समंद्र बाटा मेरो उद्दार हुने उपाय चाई ना हे सुभद्रे सुन्दर आखी भायले यहां वरी परी तीन ह्योजन अर्थाद बार कोश सम्म को भुमी मेले जन्तो हीन कराई राएको छो हे सुभरू मेले धेराई नीर अपराधिलाई जीब को पनी नास घरेको छो तेस दुखकरमाले मेरो मन नेरंतर जली राएको छो तीमरो जो यो दर्शन रुपी अम्रित ले स्वची एको मेरो मन अहिले एकदम सितल भायेको छो तीरता हरुको सुभ फल्वा कुने समय में गएर फल्च तर सचन को समा गम अर्थात भेटता तुरूंत फल्च हे सुभरू एचे उसले बद्दीमान हरुले सचन तीको प्रसमसा गरदसन मेरो मन ना भायेको यो आपनो सबई दुखा मेले दिलाई बताई हे सुभरू एचे तो कोही विकराल कोटीने सचन होला जसले उसको दुखा सुनेर आपनों अंतराल वित्र नहोस एस बारे मा उचेद कुरा तिम्रो तिमी स्वयम बंद छेओ तेसे कारण अब एस बंद पर तिर केई बंदी ना महर हमेशा एस दुखा मा दुखा साघर बाट कसरी पार पाउद चू बनने कुरा सोचे रहां चू सजन हरुको समागम सबैको उपकार गरने हुँचा के छीर समुंद्र केवल हांसलाई मात्र दुद्दिन चारा के बकुलालाई दिलाईन हे अगस्ति मने तिस राचेस को इस्तो बचनले सुनेर दयाले रिजये पगले की कंच मालीनीले धर्म दानमा मती गरेर अर्थाद धर्म दिने विचारले वनिन हे राचेस तिमलाई मा अबस्चे उद्धार गरने छू अहले तिमी सोच न गर तिमरो राचेस बाट छुटका प्रसन गरने छू प्रहत न गरने छू इस्तो द्रीड प्रतिज्या गरेर भन्न धाली मैले वर्षेने विदी पुर्वक धेरे मा घिस्नान्र सुस्तानिको बर्त पुजा गरी सके को छू ए भद्रा राक्षेस यू सब मैले गंगाय मुना सरस्वतिको संगम ब्रह्मा छेत् मकरेश्नान्र कैलास को उस्रद्दा पुर्वक सुस्तानिको पुजा जो घरने गरेको चू तेशको यो पुन्डे संख्यारति दुबई सत कर्ममा धर्ममा मा बढ़न गर्द चू जस्ते विद्वान जन हरूले धर्मको आत्रन गुप्त राखनू बने का चन बेद जपने म पुनिहरू दुखी लाई धान दिने काम को प्रसम्षा गर्द चन हे भद्रे भद्र भलादमी समुन्द्रमा पनी मेशको के फलाउंचर हे राचेस मयले स्वयम तेश पुन्डे को फल अंभब भरिशाकी कचू हे मित्र तुरुन्ते तिमरो पाप इनास गर्नको लागी मों तिने ओटा माग मना को पुन्य दीरी वही है अगस्ते मही। स्वस्थानिक पुन्य मिशिये को तेश को त्यो माग हशनान को धर्मा भात प clocks अिधा भयको त्यों पुन्य को प्रभाप सुना। तु पुन्य पायर उसाई बेला उसले राच्चे शिर ध्यागेर शुर्जय असतो तेजीलो देपता को आकार मा भःुर हर्चली उसका आकाख खिली देउताहरूले लेयाय का विमान मा चडायर ये तिकीर आकासमा इस्तिती विमान उसलाई देखे उसको तेज जबूदे जब आपना प्रभावले दसे दिशालाई प्रकास मान पारदे दिव्य दिह दारण गरेर त्यों राक्षसले तब मर्णव दुस्त्रूप शुरिय समान को सुभा पायो तेस पची उसले त्यों सजन कंचन मालीनिलाई प्रसमचा गरदे भन्योर खर्दो भैवर भन्यो ले भद्रे ये कल्याने कर्मको भल दिने वालाचा भगवान जो भगवान इस्वुर छा त्यों सबय कुरो जान्दसन जहां जुन पापले मेरो उद्दार हुने सकताई ना त जब पनी कृपा पुर्वक मेरा उपर प्रसन्य उन होई दया गरन होई र सारा निती ले भरियेको कल्यान काली शिक्ष्या मलाई दिन होई त्यों तिम्रु सबयी सिच्या निष्चा निष्चाइने धर्मको आचरन घरावन वालाउन पर दर्च जुन घरनाले फेरी मौ प त्यों राचेस को राचेसले भनेगो प्रिये धर्म समय इस्तो भचन सुनेर अतिनत पृति पुर्वक्तियों कंचन मानेली उसलाई धर्म निती सुनावन थाली हे दिप्या दिहामा परिबर्तन भायका राखचेश्च अब तिमी हमेशा धर्मको शेवन गरा प्राण इंग माचो भलने गरा हरी को या हर को हरी दिन पुजा गरने गरा लोग अंधा सारा सार देव लोक जाओ पचि मर्त्य लोकमा जन्मली पचि पनी अड़ी माशु रगत भरिये को त्यों सरीर को हिरिक्क हुने आपनो बुद्धी तिमी त्याग अमेशी स्वास्नी छोरा छोरी को हिरिक्क हुने माया अमतामा मात्री नलागी राद दिन एस संसारलाई छेण भंगूर ठानर इच्च्या सक्ती प्राप्त गरावन सक्र योगमा स्रद्धा बढाएर एसी मात्री तिसमा मात्रे तन मन लगाएर वैरागे अर्थाद निस्प ग्रिहा बावमा रमावने हुने हुने यू धर्मको मार्ग तिम्रो प्रक्रिती ले भने को हुने सबय कुरा मनमा राखर सित्तल सभाब ले हुने हुने राक्षेशी सरेला इति आगेर देवताको रूप दहरने गरी संकीलो भाई विमानमा बसेका तिमे अब जट्टै तिमे प्रसन्नाता पुर्भग रहे तिम्रो संदै कल्ले आडूस हे बरणा बीनी सुन्दरी चंद्र सुर्जी रहे सम्मा तिम्रो कैलासमान नहीं महादेम शीव का नजिक रमाई रहुने पारबद जिका साथ तिम्रो संदा अटूट पेम रहोस हे माता तपाई संदा वाली तपस्यामा निष्टा वाली हुनुहोस सरीरमा लोब्र समस्त तिम्रो ममत्व तिम्रो नराहोस दूखी हरुको दुखाईलाई संदै हिरने विचार गरी बरीने बक्षियोस एती बनेर अन एती सजन कंचन माली निले गाइड होकेर ते दिखेर देउता जस्ते भाय को त्यों राक्षिस धेरेई गंदर भहरिली स्तुथी गरिदाई सरा सर शर्ग जांदो भयो तब ते दिखेर त्यां बाट अक्षदमा सुस्तानी को नित्य पुजा गरना आये का देव कन्यहरुलाई त्यू तमासा देखेर हर्शली गदगदभाई को हुदा त्यां आहेर त तेस कंचन मालेनी को सिर्मा फूल को विष्टी पर साये तेस पची एस लाई अंगाल वाहलेर ती कन्यहरुले हे भाद्रे तीमिले एस राक्षिसला विचित्त तरिकाले पाब भाट चुट्यायों अन्ने प्रिय बचन बोलेर प्रिय बचन भन्ना भाए तेस दुष्टका भागेले भाएले केही पनी एस जंगलमा पस्न सक्ताई ना थियो अब आमे निर्भाए भाएर एस जंगलमा चुख पुर्भाग डूल फिर गर्शों अन्दै ती देवता देव कन्याहरु आपनो नित्य पूजा शिद्याउन अच्छिद्त तीर लागे हे अगस्ते मनी त भीपिश टुकरा सुनेर कंचने माली निर्ग अत्यन्ट खूशिभाई अब त्यो सती कंचन माली उसाई धानली कित्ताःत उड़ी भाईर सुस्तानीक नित्य पूजा गर्नकर लागे कैलास तिर उड़ी उड़दा उड़दय मानि अगलमा पनी त्येस राक्चिसला सन्न भय हे अगस्ते मनी जो मनुष्य त्यों गंधर्व कन्या कंचन माली निर त्यों बुडु राचिस ले कहेको यू सैष्ट संभाद भक्ति पूर्बक्षुन दाच्छ त्यों त्यों मनुष्य सदै कहिले पनी अधर्म गर्ने तिरा मन्द उड़ाउनी अपना इंद्रिय बश्मा दुष्ट राच्चे सरुद्वारा यदित अर्थाद पिलित उड़ाईनार तेशको बुद्धी सदै धर्ममा लागी रहांचा एसे उसली उसका परिभारलाई पनी प्रतेक बरस सरिसुस्तानी परमिशरी को पूजा गर्नार त्रिवेणे को मक्कर इसनान गर्न मन पूपनेंतु मंगलम्व सकला जगत मंगलालय स्रिमान दिनकर किरण निवोधित नवनलिन दल निवेच्छन कृष्ण काले बर्षतु परजन्य पृतिवी सस्य सालिनी देशो यम्छो वरहितो ब्रहना संतु निर्भया अपुत्रा पुत्रिना संतु पूत्रिना संतु निर्दना सदना संतु जीवन्तु सरदम्सतं तत्रेव गंगा यमुनाच तत्र गोदावरी सिंधु सर स्वतेच तिर्थानि सर्वानि वसंति तत्र यत्रा चुतोदार कथा प्रसंगह या कुंदिन्दुतु सारहार धबला या सुब्रबस्त्रा वृता या वीना बरदंडमंडित करा या स्वेत पज्मासना या ब्रह्म्हा चुत संकर प्रवर्तिवे देवैसदा बंदिता सामांपातु सरश्वती भगवती नीसे सजाड्या पहा काये नबाचा मनसेंद्रिय एर्वा बुद्धात्मनावा प्रकृती स्ववावात् करोमी अधियत शकलं परस्मै नारा यणायेति समर परियतत ओम स्री स्वस्थानी माता की जय स्री स्वस्थानी माता की जय श्री नेपाल जननी की जय